Hello friends, welcome to my YouTube channel Rahul Dhamija classes. आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे topic 8 of unit 7 that is money market. Okay, so इस वीडियो में मेनली हम बात करने वाले हैं moneymarket होती कौन सी है और मोस्ट इंपॉर्टेंट उसके इंस्ट्रूमेंट्स कौन कौन से हैं। ओके, जहां से आपको डेफिनेटली क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। जनरली मैच ऑफ द फॉलोइंग में काफी बार इसका क्वेश्चन आ चुका है। ओके, सो इसी के चीज के बारे में हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने फर्स्ट फोर यूनिट्स नहीं करी है तो पहले वो भी कर लीजिएगा, वो मैंने Unacademy प्लेटफॉर्म पर डाल रखी है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ओके, सो आज के वीडियो में मेनली हम डिस्कस करेंगे जो मैंने आपको बता चुका हूं कि moneymarket होती कौन सी है और कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हैं। ओके, सो फ्रेंड्स, अगर आप एन टी नेट कॉमर्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं या पेपर फर्स्ट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं। आने वाले चैनल, आने वाले टाइम में इसी चैनल पर आपको सारी वीडियोस अवेलेबल करवा दी जाएंगी। ओके, सो टाइम को वेस्ट किए बिना स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक। ओके, moneymarket होती कौन सी है? देखो, moneymarket वो मार्केट्स होती है जहाँ पे शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर डील करा जाता है। ओके, अभी शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स कौन से होते हैं? शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स वो होते हैं जो that are close substitutes for money. Close substitutes for money मतलब जिसको हम इजीली कन्वर्ट करवा सकते हैं मनी के अंदर। Okay, for example bill receivables. तो बिल रिसीवेबल्स क्या है? इसको हम इजीली कन्वर्ट करवा सकते हैं मनी के अंदर। कैसे? हम बैंक के अंदर जाके डिस्काउंट करवा के उसको मनी के फॉर्म में कन्वर्ट करवा सकते हैं। तो this is a short term instruments. Okay, that are close substitutes to money. The short term instrument are highly liquid. ये हाईली लिक्विड है, आप जिस टाइम चाहो उसको कन्वर्ट करवा सकते हो मनी की फॉर्म में। इजीली मार्केटेबल, इसको हम इजीली ट्रेडेबल भी कर सकते हैं। अगर आप सेल परचेज करते हो तो किसी के साथ उसको सेल करके उसको ट्रेडेबल मार्केटेबल भी है, इजीली आप मनी की फॉर्म में करवा सकते हो with little change of loss. आपको हल्का फुल्का तो लॉस होगा, जैसे आप बीआर को अगर डिस्काउंट करवाओगे तो आपको कुछ ना कुछ चार्जेस आपके कटेंगे। ओके, बट वो इतने नहीं होंगे, लिटिल होंगे। Okay, the money market consist of call and, uh, call and notice market, commercial bill market, commercial paper market, treasury bill market, interbank market and certificate of deposit market. तो ये सारी इनके अंदर कंसिस्ट होती है, इनके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। ओके, अब बात आती है इंस्ट्रूमेंट्स कौन कौन से हैं, जहां से डेफिनेटली आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा वो है इसके इंस्ट्रूमेंट्स। ओके, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। हालांकि मैंने इतनी डिटेल में नहीं बताया, मैंने सिर्फ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसके अंदर कवर कर रखे हैं। I hope कि अगर आपको डिटेल में जानना होगा तो आप गूगल पर जाकर कर सकते हैं, डिटेल में आपको मिल जाएगा। मैंने यहाँ पे जो मेन था वो मैंने इसके अंदर मेंशन कर दिया है। ओके, सो प्रोमिसरी नोट कौन सा होता है? देखो, प्रोमिसरी नोट क्या है? देखो, नाम से कुछ सजेस्ट हो रहा है प्रोमिसरी नोट कि मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूं कि मैं आपको इतने रुपीस पे करूंगा। ओके, प्रॉमिस कर रहा हूं, बस एक प्रॉमिस है कि मैं आपको इतने रुपीस पे करूंगा। ओके, उसके बदले में कुछ दे नहीं रहा, सिर्फ एक प्रॉमिस है, वही प्रोमिसरी नोट है। So it is a written promise to pay a certain sum of money at an agreed future date. Okay, कि मान लो मैंने किसी से कुछ खरीदा, ओके, मान लो मैंने एक सेलर से कुछ खरीदा और मैंने उसको कहा कि मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि मैं आपको 90 डेज बाद आपकी मनी पूरी की पूरी क्या कर दूंगा, रिटर्न कर दूंगा। अब वो जिसको मैंने प्रॉमिस किया वो कहता है भाई मैं कैसे मान लूं कि आज तू बोल रहा है, कल को तू मुकर गया तो अपनी जुबान से। वो एक पेपर पर एक साइन करके लिख के दे देता है कि I promise to pay ten thousand rupees after ninety days. Okay, so this is a promissory note. So it is a written promise. एक रिटन प्रॉमिस होता है to pay a certain sum of money at an agreed future date. Agreed future date का मतलब जिस टाइम में दोनों एग्रीड हो जाते हैं कि हाँ इस टाइम बाद तो मेरे को पैसे पे करेगा। Usually the payment period is ninety days. Usually जो पेमेंट पीरियड होता है वो 90 डेज का ही होता है।
With the three days grace period. Grace period का मतलब क्या है, अगर 90 डेज कंप्लीट होने के बाद आपको 3 डेज फिर भी दिए जाते हैं कि आप 3 डेज के अंदर अंदर क्या कर दो, पेमेंट कर दो। Okay, a promissory note is drawn by the debtor and discount by the creditor. सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये होती है कि ये ड्रॉन कौन कर रहा है। तो ड्रॉन कौन कर रहा है प्रोमिसरी नोट को? प्रोमिसरी नोट को ड्रॉन किया जाता है डेटर के थ्रू। डेटर कौन होता है? एक डेटर होता है, एक क्रेडिटर होता है। ओके, डेटर वो है जिससे मुझे पैसे मिलने हैं। ओके, क्रेडिटर वो है जिसको क्या है, क्रेडिटर वो है जिसको पे करने हैं। ओके, तो प्रोमिसरी नोट जो है ड्रॉन किया जाता है डेटर के थ्रू। ओके, जो प्रॉमिस कर रहा है कि मैं आपको पैसे दे दूंगा। मान लो एक दो पार्टी है, एक ए है एक बी है। ए ने क्या करा, गुड सेल करा बी को, ए सेलर है। अब बी क्या कर रहा है, बी को पैसे पे करने हैं। बी क्या कर रहा है, वो प्रॉमिस कर रहा है कि मैं आपको इतने पैसे पे कर दूंगा, तो बी इज द डेटर। तो डेटर क्या करेगा, यहाँ पे बिल प्रॉमिस नोट क्या करेगा, ड्रॉन करेगा। ओके, सबसे इंपॉर्टेंट थिंग ये होती है कि ड्रॉन कौन कर रहा है, तो इस केस में डेटर ड्रॉन करेगा promissory note. Okay, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। सो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज को लाइक जरूर कीजिए ना, कर दीजिएगा। आपका एक लाइक मुझे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेगा आने वाले टाइम में अच्छे से अच्छी वीडियो लाने के लिए। अब आता है बिल ऑफ एक्सचेंज। अब बिल ऑफ एक्सचेंज क्या है और commercial bill, bill of exchange का नेम क्या है, कमर्शियल बिल। ओके, अब बिल ऑफ एक्सचेंज के बारे में डिस्कस करते हैं। So another instrument of the money market is the bill of exchange which is similar to the promissory note. अब बिल ऑफ एक्सचेंज भी क्या है, बिल्कुल प्रोमिसरी नोट की तरह सिमिलर है, बट बट यहाँ पे कुछ चेंजेस हैं, except that it is drawn by the creditor. अब यहाँ पे जो बिल ऑफ एक्सचेंज है वो क्रेडिटर के थ्रू ड्रॉन किया जा रहा है। मतलब कि अगर दो पार्टी है, एक ए है एक बी है, ए सेलर है, बी क्या है परचेज, जिसने बायर है जो परचेज किया है। अब यहाँ पे जो बिल ऑफ एक्सचेंज है कौन ड्रॉन करेगा, A, that is seller. Seller किसके नाम पे, बायर के नाम पे बिल ऑफ एक्सचेंज ड्रॉन करेगा और वो डिस्काउंट करवाएगा कहां से, बैंक से। किस बैंक से, जहां पे बायर का अकाउंट है। ओके, आई होप आपको क्लियर होगा होगा। इसमें थ्री पार्टीज इन्वॉल्व हो चुकी हैं, एक बैंक हो चुका है, एक सेलर एक हो चुका है, एक बायर हो चुका है, क्रेडिटर और debtor. Okay, and accepted by the bank of the debtor. तो डेटर के बैंक में उसको एक्सेप्ट किया जाएगा। The creditor can discount the bill of exchange either with a broker और ए बैंक। तो वो ब्रोकर से भी करवा सकता है और बैंक से भी उसको डिस्काउंट करवा सकता है। Promissory note and bill of exchange are known as trade bills. तो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से निकल के आता है कि अगर ट्रेड बिल्स की बात की जाए तो इसका मतलब होता है कि वो प्रोमिसरी नोट की भी बात कर रहा है और बिल ऑफ एक्सचेंज की भी बात कर रहा है। तो कई कई बार क्या होता है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं, ट्रेड बिल्स को हम बिल ऑफ एक्सचेंज से लिंक कर बैठते हैं। हालांकि ट्रेड बिल्स एक ब्रॉडर टर्म है जिसके अंदर प्रोमिसरी नोट भी इंक्लूड होता है और बिल ऑफ एक्सचेंज भी इंक्लूड होता है। ओके, आई होप आपको क्लियर होगा होगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट पे। अब बात आती है ट्रेजरी बिल्स। अब ट्रेजरी बिल्स क्या होता है? ट्रेजरी बिल्स भी बहुत अपने आप में एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बन के आया है, कई बार इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है, तो पढ़ते हैं। It is a major instrument of the money market which is issued for varying period of less than one year. तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि एक वन ईयर से कम कम की इसकी वैलिडिटी होती है और वेरिंग पीरियड्स के लिए होता है। 91 डेज के लिए हो गया, 182 डेज के लिए हो गया, 364 डेज के लिए हो चुका है। ओके, हो गया। There is also short term, this is also a short term government security. तो ये क्या गवर्नमेंट सिक्योरिटी है जो कि गवर्नमेंट इशू करती है, जो कि इशू गवर्नमेंट करती है, लेकिन उसको इशू करवाने में हेल्प कौन करता है, आरबीआई करता है। मतलब कि गवर्नमेंट के बिहाफ पे आरबीआई इसको क्या करता है, इशू करता है। Okay, Which are traded by the commercial bank and dealer, जिसके लेकिन इसके अंदर ट्रेड कौन करता है, कमर्शियल बैंक करते हैं और डीलर्स करते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए वो भी ट्रेड कर लेते हैं। Okay, in India the treasury bills are issued by the government of India at a discount generally between 91 and 364 days. Okay, सबसे बड़ी बात यह है डिस्काउंट पर इशू किया जाता है, ये इसके अंदर कोई इंटरेस्ट नहीं मिलता, इसको डिस्काउंट पर इशू किया जाता है। ओके, मान लो सौ रुपये का है, सौ रुपये का इशू करा, वो आपको नाइन्टी फाइव रुपीज़ में दे दिया, फाइव रुपीज़ प्रॉफिट होता है। ओके, और जैसे ही पीरियड कंप्लीट होगा आपको हंड्रेड के हंड्रेड पूरे मिल जाएंगे। So there are three types, कौन कौन से, नाइन्टी वन डेज का होता है, वन एटी टू डेज का होता है, थ्री सिक्सटी फोर डेज का होता है। ओके, इसके बाद आता है कॉल एंड नोटिस मनी। अब आता है call and notice money. So there is a call money market in which there is a call money market in which funds are borrowed and lent for one day. Okay, अब कॉल मार्केट कौन सी होती है, ये वो मार्केट होती है जिसमें जो है फंड्स को बोरोड किया जाता है और लेंड किया जाता है वन डे के लिए। Okay, in the notice market they are borrowed and lent up to 14 days. लेकिन नोटिस मार्केट में क्या है, ये बोरोड और लेंड किए जाते हैं कितने डेज के लिए, 14 डेज के लिए, विदाउट एनी कोलेक्ट्रल सिक्योरिटी। इसमें कोई कोलेक्ट्रल सिक्योरिटी नहीं होती। ओके, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इन मार्केट्स के अंदर क्या होता है, कोलेक्ट्रल सिक्योरिटी हमको नहीं देनी पड़ती है। कोलेक्ट्रल सिक्योरिटी मतलब कि आपको कुछ गिरवी नहीं रखना पड़ता, आपको उसी बेस पर लोन मिल जाता है बिना किसी सिक्योरिटी के। But deposit receipt is issue to the lender by the borrower who repays the borrowed amount with interest on call. इसमें क्या है, उसी को रिसिप्ट इशू की जाती है जो हम हमको इंटरेस्ट के साथ लोन अमाउंट रिपेड कर देगा। In India, commercial bank and cooperative bank borrow and lend funds in this market, but mutual funds and all India financial institution participate only as a lender. तो क्वेश्चन आ सकता है कि इस मार्केट में जनरली लेंडर कौन होते हैं, तो जनरली लेंडर जो होते हैं वो म्यूचुअल फंड होते हैं और ऑल इंडियन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं। जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो लेंडर की भूमिका निभाते हैं इस मार्केट के अंदर। ओके, तो, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए मूव करते हैं। अब आता है इंटर बैंक टर्म मार्केट। अब इंटर बैंक क्या है, नाम से रिकमेंड हो रहा है कि दो बैंक्स के बीच में, कुछ बैंकों के बीच में आपस में डीलिंग होना, ओके, कि एक दूसरे से लोन ले लिया दे दिया, ये क्या है, इंटर बैंक टर्म मार्केट है। The market is exclusive for commercial and cooperative banks. तो ये कमर्शियल एंड कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए ही है। तो यहाँ से क्वेश्चन भी आ सकता है कि तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि इट जो इंटरबैंक मार्केट है वो स्पेशली किसके लिए है, वो कमर्शियल बैंक्स के लिए और कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए है, which borrow and lend fund for a period of over 14 days and up to 90 days. तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि ये 14 डेज से लेकर 90 डेज के बीच में ही आपस में डीलिंग कर सकते हैं, कि इतने टाइम तक का लोन प्रोवाइड कर सकते हैं एक दूसरे को विदाउट एनी कोलेक्ट्रल सिक्योरिटी। और सबसे बड़ी बात यह है कि असर्शन रीजनिंग में क्वेश्चन आ सकता है regarding the this, okay, without any collateral security. यहाँ पे कोलेक्ट्रल सिक्योरिटी नहीं देनी पड़ती एट मार्केट डिटरमाइंड रेट्स, और जो इंटरेस्ट रेट होता है वो मार्केट डिटरमाइंड होता है। इसके बाद आता है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट। अब सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स क्या है? So certificate of deposits are issued by commercial banks at a discount on face value. तो सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट भी क्या है, ये भी कमर्शियल बैंक्स के थ्रू इशू किया जाता है, किस पे, एट ए डिस्काउंट। तो डिस्काउंट पर इशू किया जाता है। The discount rate is determined by the market in India. The minimum size of the issue is 25 lakh. तो मिनिमम जो साइज होता है वो कितना होता है, वो होता है 25 लैक्स। ओके, सो मिनिमम जो सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट में जो मिनिमम अमाउंट होता है वो 25 लाख का होता है with the minimum subscription of 5 lakh. और कम से कम जो सब्सक्रिप्शन होना चाहिए वो कितने का होना चाहिए, 5 लाख रुपए का। Okay, the maturity period is between 3 months to 12 months. तो आपको हर एक चीज़ याद रखनी है कि सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट के अंदर मिनिमम कितना अमाउंट होता है, 25 लाख का आप, अ, लोन ले सकते हैं। And with the minimum subscription कितना होता है, 5 लाख का। मैच्योरिटी पीरियड कितना होता है, 3 से 12 मंथ का। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैंने हाईलाइट करके लिख रखे हैं। आई होप आप साइड बाय साइड नोट्स जरूर प्रिपेयर कर रहे होंगे। ओके, चलिए अब बात करते हैं कमर्शियल पेपर की। अब कमर्शियल पेपर भी बहुत इंपॉर्टेंट जो है, इसके ऊपर भी कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं, चलिए पढ़ते हैं। Commercial paper are issued by the high rated companies. अब कमर्शियल पेपर कौन इशू करता है? Commercial paper high rated companies, जैसे कि, अ, रिलायंस होगी या, अ, और कोई कंपनी होगी जो हाई रेटेड है, वो ही कमर्शियल पेपर इशू करते हैं to raise short term working capital. और ये किस लिए इशू किया जाता है? ताकि हम, ताकि कई बार शॉर्ट, कई बार कैपिटल की रिक्वायरमेंट क्या होती है, ज़्यादा होती है, जिस करके वो क्या करते हैं, कमर्शियल पेपर इशू करती हैं डायरेक्टली फ्रॉम द मार्केट। अब सीधा मार्केट से, मार्केट में कौन होगा, इन्वेस्टर्स होंगे जो इन्वेस्ट करना चाहते होंगे। Okay, instead of borrowing from the bank. लेकिन यहाँ पे बैंक का कोई रोल नहीं होता, आप मार्केट से डायरेक्टली क्या कर रहे हो, बोरो कर रहे हो। CP is a promise by the borrowing company to repay the loan at a specified date. तो यहाँ पे एक प्रॉमिस किया जाता है कि मैं आपको स्पेसिफाइड डेट, मतलब कि अगर मान लो कि 3 महीने के लिए बोरो कर रहा हूँ तो 3 महीने बाद मैं आपका पैसा रिटर्न कर दूंगा। Normally for a period of 3 months to 6 months. The instrument is very popular in USA, UK, Japan, Australia and a number of other country. It has been introduced in India in January 1990। तो ये आपको याद होना चाहिए कि 1990 में ये इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया के अंदर, certificate of deposit. I hope आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए बात करते हैं। सो ये थे हमारे कुछ इंस्ट्रूमेंट्स। आई होप आपको क्लियर हो गए होंगे सारे के सारे instruments. So thank you friends for listening and don't forget to subscribe my channel. अगर आप एक कॉमर्स स्टूडेंट हैं और आप नेट, नेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Hit like if you really enjoy the video. अगर सच में आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ को लाइक जरूर कीजिएगा, आपका एक लाइक कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मोटिवेट करेगा। Follow me on Unacademy if you are preparing for UGC NET commerce. अगर नेट कॉमर्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप मुझे Unacademy पर भी फॉलो कर सकते हो। ऑलरेडी मैं वहाँ पे 4 यूनिट्स डाल चुका हूँ एंड आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा लेके आऊँगा मैं वहाँ पे units. So thank you friends for watching.